जहां पुरे देश में लोकतंत्र का परो उस्साह के साथ बनाय जा रहा है वहीं बारा में एक नई नवेली दूलहन ने सुसुराल जाने से पहले मदान कर लोकतंत्र में अपनी भूमी का सुरिश्चित की दरसल बारा की गुंजर अपने बावुल के घर से विदाई लेकर बूत नंबर 13 के राज की कन्या महावी दाले पहुंची जहां उसने अपने मताधिकार का प्रयोग किया ये बारा की तस्वीरे हैं जहां पर एक नई नविली दूलहन मदान के अंदर पहुंची और अपने मताधिकार का प्रयोग भी किया लोगों को जागरूग भी किया हाला कि ये जो तस्वीरे होती है वो साफतोर पर टीवी स्क्रीम पर आने के लिए होती है क्योंकि लोग का अट्रेक्शन जो है इस समय बढ़ जाता है और लोगों को पता भी रहता है कि ऐस समय में जो कैमरे हैं खुद बाखुद इन तस्वीरों के प्रती खीचे चले आते हैं लेकिन फिर भी यहाँ पर लोगों को जागुरुक किया है और अपने मतादिकार का प्रियोग किया है नई नविली दुलहन वहाँ पर पहुंची और अपने अमुलिय वोड डाला ते बारा की तस्वीरे हैं जहां पर बड़ी संख्या में जो महिला पुरूश है वो लाइन में लगे वे हैं और अपनी बारी का इंतिजार कर रहे है गर्मी काफी है धूब भी कड़क है उसके बावजुद भी उसका जो असर है उन लोगों पर नजर नहीं आ रहा है और काफी उत्सा दिख रहा है काफी खुशी जो चैरे पर है वो दिख रही है लोगतंत्र के महाकुम में सभी अपनी जो भागिदारी है वो बरावबर तरीके से निपा रहे हैं चाहे महिला हैं चाहे पूरूशों चाहे युवा वर्गों सभी आपने पता दिकार कप र्योक कर रहे हैं शान्ति पूर्ण तरीके से वोटिंग भी चल रही है तेरा लोग सभा सीटों पर हलाकि कुछ छुटपूट गटना है जरू सामना आई है लेकि फिर भी निर्वाचरी भाग की ओर से सुरक्षा की कड़े बंदोबस पूरे प्रदेश भर में किये गये हैं सुरक्षा बलों की तमाम जो कम्पनिया है वो पूरे प्रदेश भर में हैं और उसी का नतिजा ये रहा कि जो मद्दान है सभी जगा शान्ति पूर्ण तरीके से चल रहा है